जै मांत यदी नौरात्री में कर्जों से मुक्ती पाने के लिए छोटे से परियोग की जाते हैं वैसे तो आप तीन दिन लगातार ये परियोग कीजिएगा लेकिन मां लेते हैं आपने नौरात्र में किसी कारण बस नहीं कर पाया तब आम दिनों में तीन सनी बार ये परियोग कीजिएगा नवरात्र के नो दिनों में किसी भी दिन अगर एक छोटा सा परियोग कर लें तो आपके जीवन के बड़े से बड़े करजे भी सरलता से समाप्थ हो जाएंगे दहन आने लगेगा और करज से मुक्ती मिल जाएगी आपको ये परियोग हलांकि तीन दिन लगातार करनी है लेकिन नवरात्र के किसी भी दिन से सुरुआत करके कर सकते हैं अगर नवरात्र में नहीं कर पाए किसी कारणवस तब आप बाद में कब करें ये भी हम आपको बताएंगे तो चलिए सुरुआत करते हैं करज तो हर कोई चाहता है वो करज मुक्त जीवन जीए अब कोई सौक से तो लेता नहीं लेकिन अगर मान लेते हैं किसी भी कारणवस आप करज में फस चुके हैं अब फस चुके हैं तो निकलना भी जरूरी है दुबारा से आप गलती नहीं करेंगे लेकिन अभी जो आप कर्ज की समस्या में फसे हैं उनसे बाहर निकलने के लिए माता रानी के सरन में आना होगा इस नवरात्र में एक छोटा सा प्रयोग कीजिए बड़ा से बड़ा कर्जा भी समाप्त हो जाएगा सबसे पहली बात तो आपको चाहिए होगा सुखा हुआ नारियल का गोला सुखा नारियल क्या होता है देखिए जिसमें पानी नहीं होता ना सुखा हुआ नारियल का गरी टैप का मिलता है तो आपको समूचा लाना है तुटा पुटा वा नहीं लाना है समूचा लेकर आना है तीन की संख्या में तीन आपको लाना है छोटा बड़ा माइने नहीं रखता आप छोटे छोटे भी देखके सुंदर सा ले ले सकते हैं कोई दिकत नहीं है अब तीन गरी और चीनी ले आई यहापके जी घर में यूज होता ही होगा तो तीन गरी लाना है यानि कि नारियल का गोला लाना है सुखा हुआ और इसको लाकर एक एक करके तीन दिन में तीन गरी का प्रयोग होगा याद रखेगा इस गरी को लाने के बाद गरी का उपर में थोड़ा सा सीरा काट लीजिए हलाकि थोड़ पीपल के नीचे लेकर जाईए सुबह सुबह आपको पीपल के नीचे लेकर जाना है याद रखेगा सुबह सुबह पीपल के नीचे लेकर जाईए और मिट्टी में हलका सा मिट्टी हटाईए पीपल के नीचे के पास से मिट्टी और फिर वहाँ पर रखकर इस गरी को फिर से मिटी हलका सा ढग दे यानि हलका गढ़ा करके इसमें डालना है तीन दिन नवरात्र के दिनों में लगातार करें अब माल लेते हैं आपने नवरात्र के दिनों में किसी कारण वस नहीं कर पाया ये परियोग तब सनीवार के दिन ये परियोग कीजेगा तीन सनीवार लगातार यानि इस सनीवार किया फिर अगला सनीवार किया फिर अगला सनीवार किया तो ये तीन सनीवार करें या नवरातर के दिनों में तीन दिन लगातार करें ये परियोग बहुत सिंपल है और इस परियोग को करन तर निवाद